हमारे इस YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अजीत यादव। आप सभी के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए आपके लिए कुछ घरेलू उपाय लेकर आया हूं, जिसको करने से हमारे शरीर में होने वाले दस बड़े फायदे होते हैं, जिसे आप नहीं जानते हैं। जो लोग नहीं जानते हैं वे लोग इस उपाय को करके जान सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर अभी नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए जान लेते हैं। पुराने समय में भोजन करने के बाद सौंफ खाने का प्रचलन था। इसका कारण है कि भोजन के बाद सौंफ खाने से कई लाभ मिलते हैं। आज हम आपको इसी के बारे में बताने वाले हैं। खाना खाने के बाद सौंफ खाने से मिलते हैं दस बड़े फायदे। नंबर एक, भोजन के बाद सौंफ खाने से कच्ची ढकारें नहीं आती हैं। अगर कच्ची ढकारें आ रही हो तो सौंफ का पानी में उबालकर उस पानी में मिश्री मिलाकर पी लें, बहुत जल्द आराम मिलेगा। नंबर दो, जी मिचलाना या उल्टी होने पर सौंफ का सेवन करने से ये समस्या खत्म हो सकती है। नंबर तीन, सौंफ को अच्छा पाचक माना जाता है, इसलिए भोजन करने के बाद सौंफ खाने से खाना अच्छी तरह पच जाता है। नंबर चार, भोजन करने के बाद सौंफ खाने से कब्ज की शिकायत नहीं होती है। साथ ही रात में सोने से पहले सौंफ का पाउडर खाने से पेट संबंधित बीमारियां खत्म हो जाएगी। नंबर पाँच, सौंफ आँखों की रोशनी बढ़ाने में मददगार होता है, इसलिए भोजन करने के बाद सौंफ जरूर खाएं। नंबर छः, भोजन करने के बाद सौंफ खाने से आमाशय स्वस्थ रहता है और आमाशय का दर्द दूर होता है। नंबर सात, सौंफ और धनिया को बराबर मात्रा में लेकर पीसकर उसका पाउडर बना लें और भोजन करने के बाद पाँच ग्राम की मात्रा में लेने से हाथों और पैरों की जलन दूर होती है। नंबर आठ, भोजन करने के बाद भुनी हुई सौंफ खाने से पेट की गर्मी शांत होती है और जी मिचलाना ठीक हो जाता है। नंबर नौ, सौंफ का सेवन करने से शरीर की चर्बी कम होती है और मोटापे से छुटकारा मिलता है। नंबर दस, रोजाना भोजन करने के बाद सौंफ का सेवन करने से त्वचा में चमक आती है। तो मित्रों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।